दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोग ने पेपर इंडस्ट्रीज को डिस्कस किया हुआ था। उसमें हमने देखा था पेपर जो इंडस्ट्रीज है हमारी फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज है और ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हैं, लेकिन हाईली मैकेनाइज्ड हैं क्योंकि लेबर का कम यूज होता है और यहाँ पे मशीन का ज़्यादा यूज होता है। और पेपर बनाने के लिए क्या प्रोसेस हम फॉलो करते हैं, वुड से पेपर कैसे बनाते हैं, उसको भी पिछले वीडियो में हम लोग डिस्कस किए हुए थे। और महाराष्ट्र हमारा फर्स्ट है पेपर प्रोडक्शन में, वो भी हम लोग पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके थे। दोस्तों, UPSC सिलेबस के अकॉर्डिंग जो नेक्स्ट जो टॉपिक है वो हमारी है Chemical Industries. तो आज के इस वीडियो में Chemical Industries को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो में देखेंगे Chemical Industries होती क्या है, कौन-कौन से लोकेशन फैक्टर्स अट्रैक्ट करते हैं Chemical Industries को, कितनी टाइप की Chemical Industry होती है, दो टाइप की होती है, inorganic chemical industries, organic chemical industries. इन सबको आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलो दोस्तों, आज का वीडियो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Chemical Industry होती क्या है? तो दोस्तों, Chemical Industry बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स इंडस्ट्रीज हैं और बैकबोन ऑफ मेनी इंडस्ट्रीज है। अब देखो कॉम्प्लेक्स इंडस्ट्रीज का क्या मतलब है। Chemical Industry बहुत ही ज़्यादा वैरायटी ऑफ जो प्रोडक्ट होते हैं उसको यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं। लगभग में सत्तर हज़ार से भी ज़्यादा जो प्रोडक्ट होते हैं उसको यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं Chemical Industry. तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। यहाँ पे फिनिश गुड एक टाइप की नहीं होती है, बहुत ही टाइप की होती है। आपको कलर भी देखने मिलेंगे, डाई, कलर, प्लास्टिक, ठीक है। इसके अलावा पेट्रोकेमिकल के बहुत सारे हज़ारों प्रोडक्ट, फार्मास्यूटिकल के हज़ारों प्रोडक्ट, यानी कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स इंडस्ट्रीज है हमारी Chemical Industry और बैकबोन ऑफ मेनी इंडस्ट्रीज है। अब देखो बैकबोन का मतलब है यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत सारे जो इंडस्ट्रीज हैं उसके लिए रॉ मटेरियल प्रोवाइड करते हैं Chemical Industry. जैसे पिछली वीडियो में हम लोग पेपर की ही बात किए थे, तो पेपर इंडस्ट्रीज में केमिकल का यूज होता है पेपर बनाने के लिए। यहाँ पे जैसे डाई, कलर, अदर केमिकल का यूज होता है उसको प्रोसेस करने के लिए। उससे पहले वीडियो में हम लोग देखे थे एल्युमिनियम इंडस्ट्रीज, तो एल्युमिनियम इंडस्ट्रीज में भी हम लोग देखे थे कास्टिंग सोडा यूज होता है, एन ए ओ एच, वो भी तो हमारे केमिकल ही है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे जो इंडस्ट्रीज हैं उसके बैकबोन यहाँ पे है Chemical Industry, उसको रॉ मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों Chemical Industry जो रॉ मटेरियल लेते हैं वो हमारे मिनरल ऑयल्स से, जैसे पेट्रोलियम से लेते हैं। जो पेट्रोलियम से लेते हैं उसको बोलते हैं पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज। तो पेट्रोलियम की जो बाई प्रोडक्ट होते हैं उससे वो रॉ मटेरियल लेते हैं, नेचुरल गैस से लेते हैं, कोल से लेते हैं, वुड से लेते हैं, ठीक है। तो इनसे रॉ मटेरियल लेते हैं, इसको प्रोसेस करके वैरायटी ऑफ जो केमिकल्स होते हैं वो हमारी Chemical Industry बनाते हैं।
देखो एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हो, पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज भी एक Chemical Industries है, ठीक है। यहाँ पे पेट्रो का मतलब है पेट्रोलियम के बाई प्रोडक्ट जो होते हैं उसका यूज़ करके यहाँ पे प्रोसेस करके हमारे पेट्रोकेमिकल्स बनाते हैं। तो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज में हमारी प्लास्टिक इंडस्ट्रीज आ जाती हैं, क्योंकि प्लास्टिक जो पॉलीमर होते हैं वो हमारे पेट्रोलियम के बाई प्रोडक्ट से बनते हैं। इसके अलावा वैरायटी ऑफ जो प्रोडक्ट होते हैं, ड्रग्स भी होते हैं, वो भी हमारे पेट्रोकेमिकल में कुछ ड्रग्स आते हैं, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट होते हैं, पेट्रोकेमिकल होते सॉरी Chemical Industries बनते हैं, कलर बनते हैं, डाई बनते हैं। इसके अलावा बहुत सारे जो एसिड बनते हैं वो भी हमारे पेट्रोकेम सॉरी एसिड जो बनते हैं वो भी हमारे Chemical Industries होते हैं। इसके अलावा फार्मास्यूटिकल जो इंडस्ट्रीज है एक टाइप की Chemical Industries है, क्योंकि यहाँ पे जो केमिकल का यूज होता है ड्रग्स बनाने के लिए। तो ये हमारे एक एग्जाम्पल है Chemical Industries का, ठीक है। फिर आगे देख लेते हैं यहाँ पे कौन कौन से लोकेशन फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं। दोस्तों लोकेशन फैक्टर में आप देख सकते हो जहाँ पे रॉ मटेरियल होंगी वहाँ पे तो पेट्रोलियम, जहाँ पे पेट्रोलियम रिफाइनरी होगी वहाँ पे Chemical Industry तो होंगे ही। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे मार्केट भी बहुत ज़्यादा फैक्टर्स होता है, क्योंकि जो फिनिश्ड गुड बनते हैं Chemical Industries का, कोई भी केमिकल बनता है तो केमिकल के लिए मार्केट चाहिए, उसको ट्रांसपोर्ट करना इतना ईजी नहीं होता है, बहुत ही केयर से यानी ट्रांसपोर्ट करने की ज़रूरत पड़ती है केमिकल्स को। इसलिए जहाँ पे मार्केट होता है वहाँ पे Chemical Industries होती है। जैसे आप देख सकते हो कि दिल्ली एनसीआर में आपको Chemical Industry देखने को मिलेंगी, आपको मुंबई में देखने को मिलेंगे, अदर जो सिटीज़ हैं उसके अराउंड ही आपको Chemical Industry देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे एक और फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होता है, Chemical Industries बहुत ज़्यादा हाईली पोल्यूटेड इंडस्ट्रीज है और बहुत ज़्यादा हजार्डस होती है। यदि ये ह्यूमन के लिए भी, इन्वायरमेंट के लिए हजार्डस होती है यदि अच्छे से इसको मैनेज नहीं किया जाए, ठीक है। जैसे भोपाल गैस त्रासदी वो भी हमारे Chemical Industries के चलते ही हुई थी, तो ये भी हजार्डस है। इसलिए ज़्यादातर ध्यान रखा जाता है कि जहाँ पे ह्यूमन पॉपुलेशन कम हो वहाँ पे Chemical Industries को लगाया जाता है। लेकिन जहाँ पे मार्केट हो वहाँ भी फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं, क्योंकि Chemical Industries को ट्रांसपोर्ट करना इतना ईजी नहीं होता, बहुत ही केयर से ट्रांसपोर्ट करते हैं। जहाँ पे मार्केट हो, रॉ मटेरियल हो, ह्यूमन की पॉपुलेशन कम हो, वहाँ पे हमारी Chemical Industries को इंस्टॉल किया जाता है, ठीक है। तो इंस्टॉल करने के लिए भी यहाँ पे कॉम्प्लेक्स सिनेरियो है। अब यहाँ पे टाइप्स देख लेते हैं Chemical Industry की टाइप। तो दोस्तों दो टाइप की Chemical Industries होती है, एक होती है Inorganic Chemical Industry, दूसरी होती है Organic Chemical Industry. अब देखो इनऑर्गेनिक के क्या मतलब है यहाँ पे, वैसे तो नाम से पता है कि ऑर्गेनिक ओरिजिन नहीं हो, ठीक है, जैसे नेचुरली ये ओरिजिन नहीं होता हो इसको बोलते हैं इनऑर्गेनिक ओरिजिन। लेकिन यहाँ पे केमिकली आप बात करोगे तो यहाँ पे कार्बन की जो कंटेंट होती है Inorganic Chemical Industry में नहीं होती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे मान लो N A O H caustic soda, इसमें कार्बन नहीं है तो हमारी एक इनऑर्गेनिक केमिकल हो गया। जैसे एच टू एस, ठीक है, एच टू ओ ये हमारी जो है, ये हमारे यहाँ पे देखो कार्बन की कंटेंट नहीं है, ये हमारी सब इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री इनऑर्गेनिक केमिकल हो गए, ठीक है। इसके अलावा सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, तो बहुत सारे जो एसिड हैं वो हमारे इनऑर्गेनिक होती हैं। तो इस टाइप की जो केमिकल्स होते हैं वो हमारे इनऑर्गेनिक केमिकल होते हैं। ऑर्गेनिक केमिकल ऑर्गेनिक ओरिजिन होता है, यानी कि नेचुरली नेचर से बनते हैं। इसमें कार्बन और हाइड्रोजन की बॉन्डिंग होती है, ठीक है। कार्बन और हाइड्रोजन की बॉन्डिंग होती है, जैसे पॉलीमर हो गए, इसके अलावा प्रोटीन हो गए, ये हमारी कार्बन और हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। इस टाइप की इंडस्ट्री, इस टाइप की जो केमिकल होता है उसको बोलते हैं ऑर्गेनिक केमिकल, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंसेस है कि कार्बन की कंटेंट होती है ऑर्गेनिक केमिकल में, कार्बन की कंटेंट नहीं होती है, कार्बन हाइड्रोजन की बॉन्डिंग नहीं होती है इनऑर्गेनिक केमिकल्स में। तो दो टाइप की यहाँ पे इंडस्ट्रीज होती है, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक केमिकल। अब देखिए इनऑर्गेनिक केमिकल जो इंडस्ट्रीज होती है, मेजर जो प्रोडक्ट है वो देख सकते हैं सल्फ्यूरिक एसिड है, नाइट्रिक एसिड है, सोडा एसिड है, कास्टिंग सोडा है। इसके अलावा बहुत सारे वैरायटीज अब जैसा कि हम लोग देखें बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स इंडस्ट्रीज हमारी सत्तर हज़ार से ज़्यादा प्रोडक्ट हैं, तो सबको यहाँ पे मेंशन करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे दे रखे हैं कि इनऑर्गेनिक जो Chemical Industries है ये इतने ये मेजर प्रोडक्ट हमारे बनाते हैं, ठीक है। तो अब देख लेते हैं यहाँ पे, हाँ, ये जो सल्फ्यूरिक एसिड है वो वाइडली यूज होता है कहाँ पे, फर्टिलाइजर द्वारा। देखो सल यहाँ पे फर्टिलाइजर इंडस्ट्री भी एक तरह से Chemical Industry, जो फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज है केमिकल केमिकल से रॉ मटेरियल लेते हैं, तो सल्फ्यूरिक एसिड से फर्टिलाइजर हम बनाते हैं, सिंथेटिक फाइबर बनाते हैं, प्लास्टिक बनाते हैं, पेंट बनाते हैं, डाई बनाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कि जो अदर इंडस्ट्रीज है उसका बैकबोन है, क्योंकि यहाँ पे रॉ मटेरियल प्रोवाइड कर रहे हैं। जो केमिकल इनऑर्गेनिक Chemical Industries है वो रॉ मटेरियल किसको प्रोवाइड कर रहे हैं, फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज को प्रोवाइड कर रहे हैं, सिंथेटिक फाइबर को प्रोवाइड कर रहे हैं, प्लास्टिक को, पेंट को, डाइस को, ये सब इंडस्ट्रीज को यहाँ पे रॉ मटेरियल प्रोवाइड कर रहे हैं। अब सोडा एसेस है उसको वाइडली यूज होता है कि जहाँ पे सोप बनाते हैं, साबुन बनाते हैं, डिटर्जेंट बनाते हैं। और पेपर इंडस्ट्रीज, यहाँ पे सोडा का यूज होता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वैरायटी आप जो अदर इंडस्ट्रीज है वो हमारी Chemical Industry से रॉ मटेरियल हमारी लेते हैं, ठीक है। ये हमारे हो गया दोस्तों Inorganic Chemical Industries. अब आते हैं Organic Chemical Industries. तो Organic Chemical Industries में दो मेजर इंडस्ट्रीज हमारी, पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज। देखो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज हमारी जो होती है वो हमारी रॉ मटेरियल पेट्रोलियम के बाई प्रोडक्ट से लेती है। ये भी हमारी बहुत ज़्यादा वैरायटी ऑफ पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज होती है। इसको हम लोग सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे क्योंकि थोड़ा सा बड़ी टॉपिक है। फिर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज जो हमारी दवा बनाने की, ड्रग्स बनाने की जो इंडस्ट्रीज है वो भी हमारी एक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री इंडस्ट्रीज है। इसको भी हम लोग सेपरेट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं।
तो हमारी दोस्तों Organic Chemical Industries हो गया। Organic Chemical Industries में अदर जो इंडस्ट्रीज है, जो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज का पार्ट है, आप देख सकते हो सिंथेटिक फाइबर हो गया। सिंथेटिक फाइबर बनाते हैं, सिंथेटिक रबर बनाते हैं, प्लास्टिक बनाते हैं, डाई बनाते हैं, ड्रग्स बनाते हैं। ये हमारी Organic Chemical Industries की प्रोडक्ट हो गए, मेजर प्रोडक्ट हो गए। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। एक बार यहाँ पे रिवीजन कर लेते हैं क्या-क्या हम लोग डिस्कस किए हुए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखें हम लोग Chemical Industries के बारे में। Chemical Industry बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स इंडस्ट्रीज है क्योंकि वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट यहाँ पे बनाती हैं और बैकबोन ऑफ अदर इंडस्ट्रीज है। बैकबोन का मतलब है जो हमारी Chemical Industries होती हैं वो हमारी पेपर इंडस्ट्रीज को भी रॉ मटेरियल प्रोवाइड करती है, एल्युमिनियम बनाने के लिए कास्टिंग सोडा प्रोवाइड करती है, इसके अलावा फर्टिलाइजर बनाने के लिए हमारी एसिड को प्रोवाइड करती है और डिटर्जेंट सोप बनाने के लिए, प्लास्टिक बनाने के लिए भी हमारी रॉ मटेरियल प्रोवाइड करती है Chemical Industries. तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और बैकबोन ऑफ अदर इंडस्ट्रीज है Chemical Industries. लोकेशन फैक्टर में देखिए हम यहाँ पे कि लोकेशन फैक्टर में क्या क्या होती है। मार्केट भी ईजिली एक्सेसिबल होनी चाहिए, रॉ मटेरियल भी मिलनी चाहिए और साथ साथ यहाँ पे ह्यूमन की सेटलमेंट से दूर होनी चाहिए Chemical Industries. इसके अलावा टाइप्स में देखिए inorganic chemical industries, organic chemical industries. Inorganic chemical industry में देखिए कि जहाँ पे कार्बन की कंटेंट नहीं होती है, यानी कि नेचुरली ओरिजिन नहीं होती है, कार्बन हाइड्रोजन की बॉन्डिंग नहीं होती है, ऐसे केमिकल को इनऑर्गेनिक केमिकल्स बोलते हैं। एग्जाम्पल तौर पर हम लोग देखें कास्टिंग सोडा देख लिए, एसिड देख लिए, ठीक है। Organic Chemical Industry में हमारी कार्बन हाइड्रोजन की बॉन्डिंग होती है, जैसे प्लास्टिक हो गया, पॉलीमर हो गया, ठीक है। पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में अदर जो इंडस्ट्रीज हैं वो भी हमारे हो गए, ये हमारे Organic Chemical Industry में आते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग Chemical Industries के बारे में डिस्कस किए। अगले जो वीडियो आएंगे वो हमारी पेट्रोकेमिकल और हमारे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। I hope यहाँ पे जो डिस्कस किए हैं आपको वीडियो अच्छे लगे होंगे और आपको कुछ नया सीखने को भी मिला होगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.